Hello friends, welcome to Sonam fashion. Boat neck blouse design बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है चौदह inch. Shoulder and arm hole दोनों रखे हैं यहाँ पर साढ़े छः इंच, सीना साढ़े नौ इंच एंड कमर के लिए भी साढ़े नौ इंच लिया है। blouse का साइज आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। गले की मार्किंग करेंगे। गले की चौड़ाई रखी है बोट नेक के अकॉर्डिंग तीन इंच, छोटे साइज के blouse है। गले की लंबाई रखी है मैंने यहाँ पर साढ़े दस इंच। नीचे की तरफ से भी गले की चौड़ाई हमें तीन इंच रखनी है। इसके बाद ऊपर की तरफ से एक निशान लगाएंगे तीन इंच पर और इसे बोट नेक का शेप दे देंगे। अब इसी निशान से नीचे हमें एक निशान लगाना है ढाई इंच पर और इसे देखिए हमें हल्के हाथों से ऊपर की तरफ ड्रॉ करना है कुछ इस तरीके से। नीचे की तरफ हमें कुछ इस तरीके से शेप दे देना है हल्का सा राउंड करके। अब आर्म होल की तरफ हम एक निशान लगाएंगे तीन इंच पर और इसे गले के निशान से मिला देंगे। नीचे की तरफ से मिलाना है। गले की मार्किंग हो चुकी है। इसी मार्किंग के ऊपर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। ये जो नीचे मार्किंग की है इसे हमें कट कर लेना है, अलग कर लेंगे हम इसे। ये देखिए कुछ इस तरीके से कट किया है इसे। अब हमें मेन फैब्रिक को लेना है। मेन फैब्रिक के ऊपर भी हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। मेन फैब्रिक के ऊपर कटिंग कर ली है। नीचे वाली पट्टी को अलग करेंगे, ऊपर वाले अस्तर को लेंगे। इसके बाद हमें पेपर पेस्टिंग लेनी है। पेपर पेस्टिंग के ऊपर हमें अस्तर को रखना है और एज it is गले की मार्किंग कर लेनी है। बाहर की तरफ से लगभग एक इंच एक्स्ट्रा मार्किंग करेंगे और इसी मार्किंग के ऊपर हमें पेपर पेस्टिंग के ऊपर भी गले की कटिंग कर लेनी है। इसे ओपन करके रखेंगे। सबसे पहले हमें अस्तर को रखना है। अस्तर के ऊपर हमें पेपर पेस्टिंग रखना है और इसे आयरन की हेल्प से अच्छे से चिपका लेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पर अस्तर के ऊपर पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है। अब हम मेन फैब्रिक को लेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है और इसे पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। गला रेडी करेंगे तो गले में हम सिलाई लगाएंगे। सिलाई हम यहाँ पर एक पैर या हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। कुछ इस तरीके से हमें हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद हम इसे बीच में से कट करके अलग-अलग कर लेंगे और इसमें छोटे-छोटे से कट लगाएंगे।
कट लगाने के बाद हम इसे पलट लेंगे। अस्तर हमारा नीचे की तरफ चला जाएगा और मेन फैब्रिक हम ऊपर की तरफ, ये देखिए कुछ इस तरीके से पलटते हुए सीधा कर लेंगे। इसे हल्के हाथों से प्रेस करना है। अब इसके ऊपर हमें एक सिलाई और लगानी है फिनिशिंग के लिए। तो कपड़े को हम अच्छे से संभालते जाएंगे, एक भी सिलवट नहीं रहनी चाहिए हमारे कपड़े पर। और इसके ऊपर हमें फिनिशिंग की सिलाई लगाते आनी है। इसके बाद हम इसकी ऑलराउंडर स्टिचिंग कर लेंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसे कट करके निकाल देंगे। सेम इसी तरीके से वो जो दूसरा पीस है हमारा ऊपर के साइड गले का, उसे भी हमें कट करके सीधा करके पलट कर उसके ऊपर भी फिनिशिंग की सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद ये जो हमने नीचे का पीस अलग किया था कट करके, सबसे पहले उसके लिए हमें मेन फैब्रिक को रखना है, उसके ऊपर हमें अस्तर को रखना है और ऊपर के साइड से ये जो हमने गोलाई का शेप दिया है वहाँ पर हमें हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद इसमें छोटे छोटे से कट लगाएंगे, इसे पलटेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से पलटने के बाद हमें अस्तर के ऊपर एक सिलाई और लगानी है। दोनों को अच्छे से खींचते जाना है दोनों साइड और इसके ऊपर एक सिलाई लगाते आना है। अब हमें इसे पलटेंगे। मेन फैब्रिक हमारा ऊपर रहना चाहिए, अस्तर नीचे रहेगा और इसके ऊपर हमें एक सिलाई और लगानी है फिनिशिंग के लिए। ये देखिए कुछ इस तरीके से कंप्लीट है हमारी नीचे वाली पट्टी। अब हम इसमें कमर पट्टी लगाएंगे। तो कमर पट्टी लगाने के लिए मैंने यहाँ पर दो इंच चौड़ी अस्तर की पट्टी ली है। पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और इसमें एक साइड से सिलाई लगाएंगे। एक सिलाई लगाने के बाद पट्टी को पलटेंगे, दूसरी सिलाई हम पट्टी के ऊपर लगाएंगे। अब इस पट्टी को हमें अंदर की तरफ पलटते हुए इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेनी है। इसी के साथ हमारी ये कमर पट्टी भी कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए नीचे की बेल्ट हमारी बनके कंप्लीट हो चुकी है। इसे सीधा करके रखेंगे और जो हमने ऊपर वाले पार्ट बनाए थे उन दोनों पार्ट को लेना है और इसके नीचे रखना है। देखिए हाफ इंच दबा देना है हमें ऊपर वाले पार्ट को इस पट्टी के नीचे। ये देखिए अच्छे से सेट करते हुए रखेंगे। ऊपर की साइड भी हमें सेट कर चेक कर लेना है, बिल्कुल एकदम सीधे दिखने चाहिए पार्ट। और अब हम इसे पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर लेंगे। कोई भी पार्ट हमारे छोटे या बड़े नहीं होने चाहिए, हमें एकदम से अच्छे से सेट करते हुए रखना है इन सभी पार्ट को। अब इसके ऊपर हमें एक सिलाई और लगानी है। ये जो हमने जहाँ पर पट्टी के नीचे रखे हैं दोनों ऊपर के पार्ट, वहीं पर हमें इसमें एक सिलाई लगा देनी है।
अच्छे से फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेंगे हम इसके ऊपर। ये देखिए कुछ इस तरीके से बन के रेडी हुआ है। इसे साइड में करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर आठ इंच लंबा पाँच इंच चौड़ा फैब्रिक पीस लिया है। इसे दोनों तरफ से पलटेंगे और इसके दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद इसके चारों कॉर्नर को कट करना है और बीच में से ये जहाँ पर ओपन है वहीं से हम इसे पलटते हुए सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद देखिए हमें इसके बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में छोटी छोटी सी चुन्नट बनाने हैं और इसे एक धागा से हमें टाइट बांध देना है। ये बटरफ्लाई हमारा बनके कंप्लीट हो चुका है। इसे साइड में करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक फैब्रिक और लिया है, सिंपल सी बटन ली है। बटन को रखेंगे फैब्रिक के अंदर, इसे इस तरीके से टाइट पकड़ेंगे और इसे भी हमें टाइट धागा से बांध देना है। फैब्रिक बटन बन के कंप्लीट है। एक्स्ट्रा जो भी कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे। इसके बाद हम blouse को लेंगे। blouse में नीचे की साइड देखिए हमें यहाँ पर ये बटरफ्लाई को रखना है और इसे हमें सुई धागा से अच्छे से टक कर देना है। इसके बाद मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर का मोती लिया है। मोती को हम बटरफ्लाई के बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में टक कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर फैब्रिक बटन या फैंसी बटन को भी टक कर सकते हैं। अब ऊपर के साइड ये जो हमारा खुला हुआ है इसे हमें सुई धागा से दोनों तरफ अच्छे से टक कर देना है, दोनों साइड को अच्छे से टक कर देना है। और अब इसके ऊपर बीचों बीच सेंटर में हमने ये जो फैब्रिक बटन लगाई थी, बनाई थी, उसे भी हमें अच्छे से टक कर देना है। फैब्रिक बटन को टक कर दिया है। इसी के साथ हमारा ये blouse का डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो चुका है। मैंने इसे बिल्कुल सिंपल रखा है, आप इसे लेस भी लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।